नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. आज हम बात करेंगे J नाम वालों के बारे में। जिनका भी नाम J लेटर से शुरू होता है उनके बारे में, उनके व्यक्तित्व, उनका स्वभाव, उनका व्यवहार, उनका लव लाइफ और यहाँ तक कि उनके धन के बारे में भी, करियर, उनका स्वभाव, तमाम चीज़ें आज हम जानने की कोशिश करेंगे। हर किसी के जीवन में नाम का बहुत ज़्यादा महत्व होता है और आपके नाम के एक अलग विशेषताएँ होती हैं। हर व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर उनके जीवन को प्रभावित करता है और जिनका नाम J लेटर से शुरू होता है इनके बारे में कुछ खास। अगर आपका नाम J लेटर से शुरू होता है या फिर आप चाहते हैं कि आपके साथ कोई हैं, आप किसी आप किसी को जानते हैं, उनका नाम J लेटर से शुरू होता है तो वो कैसे हैं। देखिए, जो जिनका भी नाम J लेटर से शुरू होता है ना, इनका भाग्यांक जो होता है वो होता है एक, और नाम के पहले अक्षर से आपके जीवन की कई सारे राज खुल जाते हैं। अब इनका आपका चारित्रिक गुण भी पता चल जाता है। तो चलिए सबसे पहले ये जानते हैं कि आपकी खासियत क्या है। देखिए, जो J नाम वाले होते हैं ना, एक बार किसी काम को करने के बारे में सोच लेते हैं ना, तो फिर उसे पूरा करके ही दम लेते हैं। पढ़ने लिखने में कभी-कभी थोड़े पीछे रह जाते हैं, लेकिन अपनी तमाम जिम्मेदारियों को ये पूरा करके ही दम लेते हैं और सबसे आगे रहने की इनके शौक को पूरा तरह से सच भी करता है। J नाम वाले कभी-कभी थोड़े से शासन करने वाले हो जाते हैं। इनको लगता है कि हम जो कर रहे हैं वो सच है, पर हकीकत में ऐसा होता भी है, पर कुछ मामलों में सामने वाला भी सच हो सकता है। तो ये जो होते हैं J नाम वाले थोड़े से नाज नखरे वाले होते हैं। इन्हें कोई चीज़ यदि आ, समझ में आ जाती है एक बार में तो उसे हासिल कर लेंगे अपनी जी जान से, लेकिन अगर इन्हें कुछ चीज़ें जो पसंद नहीं आ रही है तो फिर वो चीज़ों के प्रति इंटरेस्ट भी नहीं रहता। हालाँकि अपने जीवन में मान सम्मान प्यार सब कुछ खूब पाते हैं। जहाँ जाते हैं वहीं पर इन्हें प्यार मिलता है, सम्मान मिलता है, लोग इज्जत बहुत देते हैं। और जायदाद के मामलों में अपने बलबूते में बहुत सारे ये प्रॉपर्टी बना लेते हैं। लेकिन हकीकत में ये अपने जीवन में बहुत बिंदास तरीके से जीवन जीना पसंद करते हैं और इसी कारण से ये आगे भी बढ़ जाते हैं। बहुत सलीके से रहते हैं, एकदम से साफ सुथरे करीने से, एकदम से क्लीन, खुद भी क्लीन रखेंगे और रहेंगे और घर को भी क्लीन रखेंगे। हर एक चीज़ व्यवस्थित इन्हें अच्छा लगता है। अब जो J नाम वाले होते हैं ना, अपने साथी और दोस्तों के साथ बहुत ईमानदार होते हैं, बेईमानी इनकी डिक्शनरी में नहीं है। लेकिन जब ऐसी कुछ परिस्थिति होती है जिसके कारण ये एक बार स्वार्थी भी हो जाते हैं। वैसे अमूमन ये स्वार्थी नहीं होते, लेकिन जब स्वार्थी हो जाते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। धन दौलत सुख शांति समृद्धि वैभव सब कुछ इनको आकर्षित करता है और पाते भी हैं। लेकिन एक चीज़ अच्छी है कि ये आकर्षण का केंद्र बन जाते हैं, चाहे ना चाहें, पर जहाँ भी जाएंगे बहुत सारे लोग इनके फॉलोअर हो जाते हैं, लोग इन्हें पसंद करते हैं।
तो J नाम वाले जो लोग होते हैं ना, किसी काम को पसंद करने के लिए काफ़ी समय तो लगाते हैं, लेकिन अगर पसंद कर लें तो फिर पीछे नहीं हटते जब तक कि वो काम ख़त्म ना हो जाए। इसीलिए ये जब भी कोई काम को हाथ में लेते हैं तो पूरा करके ही दम लेते हैं। लेकिन अगर हम इनके जो पुराने समय से चली आ रही कुछ रूढ़िवादी परंपरा है ना, वो या तो एकदम से पालन करेंगे हंड्रेड परसेंट या फिर कुछ भी नहीं करेंगे, यानी बीच का रास्ता नहीं है। खुद को पूरी तरह से स्वतंत्र रखना चाहते हैं, किसी बंधन में नहीं, जो मर्जी आएगा वो करेंगे। और दूसरों को भी स्वतंत्र रहने की सलाह देते हैं, लेकिन कुछ मामलों में इनको लगता है कि वो सही हैं, वो जो कर रहे हैं सब अच्छा है, बाकी लोगों को कुछ नहीं आता। तो ये पारिवारिक बंधन इन्हें खुद पसंद नहीं है, लेकिन ये परिवार में बंधन डालते हैं कभी-कभी, जो इनको जिसका कारण विरोध का सामना भी करना पड़ता है। अब इनका जो ये जो होते हैं J नाम वाले, हमेशा ही एक्टिव रहते हैं, कितना भी उम्र हो खुद के बलबूते सब कुछ करेंगे, इन्हें दूसरों पर आश्रित रहना पसंद नहीं है। ये इनके आसपास क्या हो रहा है इसकी भी जानकारी रखते हैं। और अगर सही मायने में हम बताएं तो ज़िंदगी को बहुत ही खूबसूरत तरीके से जीना इन्हें आता है, यानी कि ये इनका जीवन जीने का अंदाज सबसे जुदा होता है, सबसे खूबसूरत होता है। अगर हम रिश्तों की बात करें तो बड़े ही ईमानदार, वफादार होते हैं। जितने खूबसूरत दिखते हैं उतना ही खूबसूरत मन होता है, पर कभी-कभी थोड़े से संकीर्ण विचार भी उभर आते हैं तो फिर ये चीज़ें गड़बड़ कर देता है। अब ये लोग ज़िंदगी में तरक्की तो करते हैं, पर इनका स्वभाव थोड़ा सा नखरीला होता है। पर अगर हम वैवाहिक जीवन की बात करें तो देखिए J नाम वालों का स्वास्थ्य जो है कभी-कभी थोड़ा कमज़ोर होता है, एक न एक पीड़ाएं इन्हें होती है, लेकिन फिर भी ये उन पीड़ाओं को साइड में रखकर ये आगे बढ़ जाते हैं और ज़रूरत से ज़्यादा उन पीड़ाओं पर ध्यान नहीं देते। हालांकि ये प्रेम विवाह करने पर भरोसा रखते हैं, पर ज़रूरत से कहने का तात्पर्य एट्टी परसेंट मामलों में इनका प्रेम विवाह नहीं हो पाता। थोड़ा सा चंचल स्वभाव के होते हैं और इसी कारण से बहुत सारे लोग इनसे चिढ़ते भी हैं, क्योंकि इनके अंदर गुण भी है, खूबसूरती भी है। अब जब सब कुछ आपके अंदर है तो बहुत सारे लोग आपसे जलेंगे और ये चीज़ें इनके साथ होती है। तो J नाम वालों, आपके लिए हमने बहुत सारी बातें रखी, लेकिन अब थोड़ा खास बात। तो देखिए, चलिए जानते हैं एक और बात। आज हम आपके जो J नाम वाले हैं, आज हम आपके बारे में थोड़ा सा और आगे बढ़कर बात करेंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो आपका जो शारीरिक संरचना है ना, क्योंकि आपका जो बहुत ज़्यादा आकर्षक होते हैं, तो ये आकर्षक जो आपका है वो करियर में भी आपको तरक्की कराता है। आप समझदार होते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप बस अपने चार्म के कारण ही प्राप्त कर लेते हैं। वैसे कोई भी काम हो, जब तक अच्छे से जान समझ नहीं लेते, पैसा नहीं लगाएंगे और बिना घर वाले के राय के कहीं भी कोई काम नहीं आगे बढ़ाते हैं। और स्वयं आप हर चीज़ को पसंद भले ही करते हैं करना, लेकिन अपनों की राय ज़रूर लेते हैं। हाँ, हमने ये किया, ये करना है, करना चाहते हैं और अपनों के लिए ये तमाम जो जो भी चीज़ें हैं ज़रूरत की, उसको भी हमेशा ही ला के रखते हैं। ऐसा नहीं कि किसी चीज़ की कमी हो जाए। बहुत आसानी से आपकी तरफ लोग आकर्षित होते हैं और अपने दम पे आप जीवन में बहुत कुछ प्राप्त भी कर लेते हैं। वैसे तो जिन लोगों का भी नाम जे लेटर से होता है, ये लोग चूँकि हुक मुड़ा हुआ है जे का, इसी तरह से ये भी सीधे रास्ते पे काम नहीं बनने पर टेढ़ा रास्ता ज़रूर ये अपनाते हैं। और जहाँ भी रहते हैं अपने गुणों को बताना नहीं भूलते। हमने ये किया, हम वो कर सकते हैं, हाँ, अपना बहुत ज़्यादा बड़ाई करते हैं और हम ये करवा देंगे। लेकिन पहले ऐसा नहीं है कि सब कुछ ऐसा ही हर जगह करते हैं, लेकिन ये चीज़ अपना ये ज़रूर गिनाते हैं कि हमने ये किया। वैसे तो जीवन साथी को हर सुख सुविधा देते हैं, लेकिन फिर भी ढेर सारे इनके शत्रु होते हैं, खासकर इनके जो बहुत करीबी होते हैं, अपने होते हैं, ये शत्रु होते हैं। और शत्रु खासकर इनके धन को लेन देन को लेकर शत्रु बन जाते हैं। जैसे कि आपके कोई अपने हैं, कोई दोस्त हैं, आपसे पैसे लेते हैं, वापस तो करते नहीं, करेंगे भी तो शत्रुता वहाँ पर हो गई। तो धन के मामलों में बहुत ज़्यादा शत्रुता होती है, लेन देन के मामलों में होती है। कभी-कभी आपके थोड़े से वैसे शत्रु विरोधी आपके ज़्यादा होते हैं, तो आपको लाइफ टाइम संभल के ही रहना चाहिए। तो हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है जानकारी अच्छी लग रही होगी। हर हर महादेव। पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। कमेंट्स का इंतजार रहेगा। धन्यवाद।